हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम dr.Gajendra purohit और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। स्टूडेंट, आज मैं आपके सामने पढ़ाने वाला हूं Normal Distribution. इससे पहले मैंने statistics पे काफ़ी सारे वीडियोस अपलोड किए हैं जहां पर मैंने डिस्ट्रीब्यूशंस के बारे में बात करी है, रैंडम वेरिएबल के बारे में बात करी है और पॉइसन एंड बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन पे मैंने काफ़ी सारे क्वेश्चंस कराए और कंसेप्ट बताएं। अगर आपने मेरे पुराने वीडियोस नहीं देखे तो आप यहाँ प्लेलिस्ट देख सकते हैं या फिर आई पे जाके देख सकते हैं। इसमें आज बात करेंगे Normal Distribution के बारे में। और इसमें ये एक कॉन्टिन्यूस डिस्ट्रीब्यूशन होता है और जितने भी डिस्ट्रीब्यूशंस हैं अगर n tends to infinite पे बात करी जाए तो ये Normal Distribution को फॉलो करते हैं। मतलब अगर n को इनफाइनाइट पे टेंड कर दिया जाए तो जितने भी डिस्ट्रीब्यूशन, चाहे पॉइसन ले लो, चाहे बाइनोमियल ले लो, या जितने भी हम डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ेंगे वो सब Normal Distribution को फॉलो करते हैं। इस दुनिया में ऐसी सभी घटनाएं जिसका हम probability निकाल सकते हैं वो Normal Distribution को फॉलो करती है। हम अपनी बात भी करें, एक इंसान की एनर्जी होती है, काम करने का जो एनर्जी लेवल होता है वो एक टाइम पे बढ़ता है एंड then बढ़ने के बाद फिर एक समय के बाद डाउनफॉल स्टार्ट हो जाता है। या बिजनेस की हम ग्रोथ की बात करें, एक टाइम पे बढ़ता है, then एक पिक पाने के बाद धीरे धीरे वो डाउन होना स्टार्ट होता है। किसी भी इवेंट की बात करो तो अगर हम एन टेंड्स टू इन्फाइनाइट पे लेके जाएंगे तो वो हमारे पास यहाँ पे Normal Distribution को फॉलो करता है। Normal Distribution की ग्राफ की बात करें तो इसका जो ग्राफ होता है वो हमारे पास बेल शेप ग्राफ होता है, है ना। एक चीज की probability एक टाइम पे बढ़ती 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 और पीक पे जाने के बाद फिर डाउन होना स्टार्ट हो जाती है। और सुन, ये हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, इसका शेप होता है और ये एक सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन होता है। यहाँ पे बात करी जाए तो mean, मॉड, मीडियन सब के सब यहाँ पे क्या होता है, पीक पे इस पॉइंट पे क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, राइट। तो इसके बारे में मैंने बात भी करी, स्क्यूनेस एंड कुटोसिस, जो कि हमने इससे पहले मोमेंट्स में पढ़ाया था। तो वहां पे हमने positively skewed, negatively skewed, leptokurtic, mesokurtic, platykurtic, है ना। तो हम यहाँ पे Normal Distribution से डेटा को हम कंपेयर करते हैं कि जो डेटा हमारे पास गिवन है वो Normal Distribution को फॉलो कर रहा है कि नहीं कर रहा है, तो वो हम उस कंसेप्ट से यहाँ पे सीखते हैं। इसमें आज मैं आपके सामने Normal Distribution का जो mean and variance है और ये एक पीडीएफ होता है, इसको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट क्लास होगी उसमें इसका एमजीएफ कैसे निकालते हैं, प्लस जो स्टैंडर्ड नॉर्मल वेरिएट होता है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद एरिया प्रॉपर्टी है जिसमें बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, तो उसके बारे में भी अब डिस्कस करेंगे। तो सुन शुरू करते हैं। तो Normal Distribution के बारे में बात करते हैं। Normal distribution is a continuous distribution and it is derived as a limiting form of the binomial distribution under the following condition. वैसे ये सबके लिए, not for the specific binomial, and the number of independent trial is an infinitely large, मतलब अगर n tends to infinite कर दिया जाए, neither p and nor q is very small, मतलब p और q यहाँ पे small नहीं होने चाहिए, ज्यादा छोटे नहीं होने चाहिए। इसका जो PDF होता है वो होता है one upon sigma root two pi and e की power minus x minus mu upon sigma का होल स्क्वायर, और यहाँ पे ये वन बाई टू आ जाता है। सो ये हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, इसका पीडीएफ होता है, जहां पर x जो होता है वो माइनस इनफाइनाइट से इनफाइनाइट यहाँ पे जाता है। क्लियर है? तो सुनिए हमारे पास क्या होता है, इसका पीडीएफ होता है। अगर एग्जाम में ये पूछ लिया जाए कि show that this is a PDF, तो कैसे हम इसको प्रूव करते हैं, तो ये हम यहाँ पे प्रूव करने की कोशिश करेंगे। सुन f x is equal to one upon sigma root two pi and e की power minus one by two x minus mu upon sigma का होल स्क्वायर, जहां पर x हमारे पास क्या होता है सुन माइनस इन्फिनेटिव से इन्फिनेटिव के बीच में होता है। आपसे पूछा जाए कि show that this is a PDF, है ना, तो सुन कैसे हम पीडीएफ यहाँ प्रूव करेंगे। तो पीडीएफ की हमारे पास दो कंडीशन होती है। पहली कंडीशन तो ये होती है कि जो एफ एक्स है वो जीरो और जीरो से बड़ा होना चाहिए, और सेकंड हमारे पास कंडीशन होती है कि minus infinitive to infinitive f x d x की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे क्या होनी चाहिए, वन होनी चाहिए। अगर ऐसा है तो सुनिए हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा, पीडीएफ हो जाएगा। सुन कैसे इसको हम पीडीएफ प्रूव करेंगे, तो हम सबसे पहले यहाँ पे फर्स्ट तो एफ एक्स जीरो और जीरो से बड़ा ही है, है ना। अब हम सेकंड कंडीशन की बात करते हैं, हम यहाँ पे लेके चलते हैं minus infinity to infinitive f x d x की वैल्यू क्या होगी। तो बेटा माइनस इन्फिनिटिव टू इन्फिनिटिव ये आएगा one upon sigma root two pi e की power minus one by two x minus mu upon sigma का होल स्क्वायर डी एक्स, है ना। इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पे x minus mu upon sigma को हम यहाँ पे z मानेंगे, तो इसमें d x upon sigma is equal to d z, तो इसमें d x is equal to हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, सिग्मा डी जेड हो जाएगा। इसमें ये वैल्यू उठा के रखेंगे तो यार ये आएगा sigma upon root two pi, तो बाहर आ गया। सुन यहाँ पे x की वैल्यू जब आप इनफाइनाइट रखेंगे तो z भी हमारे पास इनफाइनाइट आएगा और माइनस इनफाइनाइट में माइनस इनफाइनाइट आ जाएगा, राइट। सुन ये आएगा e की पावर माइनस, यहाँ रखेंगे इसकी वैल्यू तो ये आएगा z स्क्वायर बाई टू, और सुन dx की जो वैल्यू आएगी वो हमारे पास सिग्मा डी जेड आ जाएगी, राइट। अगर आप देखेंगे तो सुन यहाँ से हमारे पास सिग्मा की वैल्यू यहाँ पे क्या होगी, कैंसिल हो जाएगी, है ना। ये सुन ये आएगा। अब चूंकि हमारे पास ये फंक्शन इवन है तो ये माइनस इनफाइनाइट से इनफाइनाइट जा रहा है, तो बेटा इसका मैं ट्वाइस कर दूंगा तो यार ये आ जाएगा हमारे पास जीरो से इन्फिनिटिव ई की पावर माइनस का z square by two d z, है ना। अब इसमें इसका हम यहाँ पे क्या करेंगे, इंटीग्रेशन करेंगे। सो इसका जो इंटीग्रेशन होता है वो हम यहाँ पे गामा फंक्शन का कंसेप्ट से यूज़ करेंगे तो उससे हो जाएगा। तो हम यहाँ पे ये लेके चल रहे हैं minus infinite to infinite f x d x की वैल्यू लेके चल रहे हैं। इसमें ये आएगा हमारे पास two upon root two pi, and यहाँ पे हम क्या करते हैं, सुनिए जो जेड स्क्वायर बाई टू है, है ना, let z square by two है, इसमें इसको मैं यहाँ पे क्या कर लेता हूँ, टी मान लेता हूँ, राइट। तो यार ये आएगा हमारे पास टू जेड डी जेड, है ना, is equal to d t होगा। तो सुन यहाँ पे डी जेड की जो वैल्यू होगी ये टू से टू कैंसिल होगा तो डी टी अपॉन जेड हो जाएगा, और जेड की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे अगर बात करें तो सुन d z is equal to ये आएगा हमारे पास डी टी अपॉन जेड था, तो जेड की जो वैल्यू आएगी वो आएगी हमारे पास टू टी का अंडर रूट हो जाएगा, है ना। तो सुन ये वैल्यू उठा के हम यहाँ रखेंगे, तो चूंकि हमारे पास यहाँ पे हमने ये एज्यूम किया तो सुन z की जगह जीरो रखो तो टी भी हमारे पास जीरो ही आएगा और इनफाइनाइट पे इनफाइनाइट ही आएगा। ये सुनिए आएगा e की पावर माइनस टी एंड ये हमारे पास होगा d t upon two root t हो जाएगा, राइट। सुन इस रूट टू को बाहर निकालते तो ये आएगा टू अपॉन ये रूट टू और रूट टू टू हो जाएगा, तो यार ये हमारे पास वैल्यू हो जाएगी जीरो से इन्फिनिटी, बेटा इस टी को ऊपर ले जाएंगे तो सुनिए आएगा टी की power minus one by two e की power minus t and d. सुन हम जानते हैं यहाँ पे हमारे पास गामा फंक्शन का फार्मूला होता है और गामा फंक्शन का फार्मूला मैं आपके सामने अगर यहाँ लिखने जाऊँ तो यार ये हमारे पास फार्मूला होता है zero to infinity x power n minus one e की पावर माइनस एक्स की जो वैल्यू होती है वो गामा एन के बराबर होती है ना। मतलब जो भी यहाँ पावर आती है एन माइनस वन वो बढ़ के यहाँ पे एक बढ़ के गामा में आ जाती है। तो बेटा यहाँ पे माइनस वन बाई टू है, तो बेटा पहली बात तो टू से टू कैंसिल हो गया, ये वन अपॉन रूट पाई होगा। तो बेटा माइनस वन बाई, देखो बिल्कुल डिक्टो है यहाँ पे, बस एक्स की जगह टी आ रहा है, राइट। तो सुन यहाँ पे एन माइनस वन तो गामा एन आ जाता है, मतलब एक बढ़ के गामा, तो माइनस वन बाई टू में एक जुड़ेंगे तो वन बाई टू, तो बेटा ये गामा वन बाई टू होगा। और हम जानते हैं सुन गामा वन बाई टू की जो वैल्यू होती है वो रूट पाई होती है। अब आपको बोलेंगे सर गामा फंक्शन के बारे में तो पता ही नहीं है, भैया हमने इस पर बहुत अच्छा यूट्यूब वीडियो अपलोड कर रखा है, आप आई पे जाके देख सकते हैं, यहाँ पे दिख भी रहा है गामा एंड बीटा फंक्शन की आप वीडियोस हम देख सकते हैं। इसमें यहाँ पे क्या करेंगे हम वन अपॉन रूट पाई और ये भी रूट पाई होगा, बेटा रूट पाई से रूट पाई कैंसिल हो जाएगा, तो यार यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू वन हो गई, मतलब ये हमारे पास बराबर वन आ रहा, मतलब हमारे पास ये जो एफ एक्स है ये क्या होगा, पीडीएफ होगा। सुन अब यहाँ पे एग्जाम में जो क्वेश्चन बनते हैं वो बनते हैं मीन एंड वेरिएंस पे, कि भाई आपको इसका मीन एंड वेरिएंस निकालना है ना। Show that F X is PDF, मैंने बताई दिया इसको कि कैसे हम यहाँ पे इसको पीडीएफ प्रूव करते हैं, है ना। सुन बात करते हैं next mean and variance of the normal distribution के बारे में, है ना। तो एग्जाम में इसका मीन एंड वेरिएंस पूछा जाता है, तो सुन कैसे इसका मीन एंड वेरिएंस निकालते हैं। सबसे पहले बात करेंगे सुन इसके मीन के बारे में, है ना। चूंकि हमारे पास जो एफ एक्स दे रखा है, सुनिए आता one upon sigma root two pi e की power minus one by two x minus mu upon sigma का होल स्क्वायर, जहां पर एक्स माइनस इन्फाइनाइट से इन्फाइनाइट के बीच में होता है। अब आपसे पूछा जा रहा कि भैया इसका मीन क्या होगा, तो बेटा मीन जो होता है, है ना, वो हम जानते हैं सुन इसका जो मीन होता है वो ई एक्स के बराबर होता है ना, और इसको खोलेंगे तो ये आएगा माइनस इन्फाइनाइट से infinite x f x d x के बराबर हो जाएगा। इसमें यहाँ पे क्या करेंगे, इसकी वैल्यू निकालेंगे तो ये आएगा माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी एक्स, और यहाँ पे जो एफ एक्स है ये आएगा sigma root two pi e की पावर माइनस का one by two x minus mu upon sigma का whole square into d x हो जाएगा, राइट। इसमें हम क्या करते हैं यहाँ पे sigma upon root two pi two pi को मैं बाहर निकाल लेता हूँ, है ना। इसमें ये माइनस इन्फाइनाइट से इन्फाइनाइट पर एक काम करता हूँ, मैं इसको यहाँ पे मान लेता हूँ, है ना। इसमें क्या करते हैं यहाँ पे इसको हम जेड मान लेते हैं, तो let x minus mu upon sigma को मैं यहाँ पे जेड मान लेता हूँ, राइट। तो बेटा ये आएगा d x upon sigma is equal to d z, तो डी एक्स की वैल्यू सिग्मा डी जेड हो जाएगी। पर सुनिए यहाँ पे जो एक्स है वो हमें यहाँ रखना पड़ेगा, तो बेटा एक्स की वैल्यू अगर मैं यहाँ से निकालने बैठूँ तो एक्स इज इक्वल टू क्या आएगा बेटा, सिग्मा उधर गया तो ये आएगा सिग्मा जेड प्लस म्यू हो जाएगी।
बेटा ये वैल्यू उठा के हम यहाँ रखेंगे तो ये आएगा सिग्मा जेड प्लस म्यू, बेटा ये तो बाहर निकाल दिया, और ये आएगा ई की power minus z square by two and sigma d z हो जाएगा, राइट। अगर आप देखें तो सुनिए सिग्मा से सिग्मा हमारे पास क्या रहा है, कैंसिल हो रहा है, इसकी वैल्यू निकालेंगे हम तो यार ये हमारे पास आएगी बेटा, ये माइनस इन्फाइनाइट से इन्फाइनिटी ही है। सुनिए यहाँ पे लिमिट, क्योंकि जैसे आप इसे रखोगे तो एक्स की जगह माइनस इन्फाइनाइट रखो तो जेड इन माइनस इन्फाइनाइट आएगा, इन्फाइनाइट रखेंगे तो जेड भी हमारे पास इन्फाइनाइट आएगा, तो लिमिट हमारे पास ये आ जाएगी। तो सुनिए one upon root two pi आएगा, इसको मैं अलग अलग करता हूँ तो माइनस इन्फाइनाइट से इन्फाइनाइट बेटा ये आएगा सिग्मा जेड ई की पावर माइनस का z square by two d z आएगा, है ना, एंड प्लस सुनिए यहाँ पे मैं लिखता हूँ तो ये आएगा माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी, सुनिए म्यू तो मैं बाहर निकाल लेता हूँ, ई की पावर माइनस का z square by two d z आएगा। सुन ये जो फंक्शन है ये हमारे पास ऑड फंक्शन है ना, क्योंकि जेड यहाँ मल्टीप्लाई, ये इवन फंक्शन होता है बट ये ऑड है, और सुनिए ऑड है तो ऑपोजिट लिमिट में ऑड फंक्शन का जो इंटीग्रेशन की वैल्यू होती है वो हमारे पास क्या हो जाती है भैया, जीरो हो जाती है। तो यार यहाँ से हमारे पास इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी one upon root two pi, बेटा ये म्यू तो मैंने बाहर निकाल लिया है ना, ये तो जीरो हो गया, बचा सिर्फ ये, और ये इवन फंक्शन बेटा इसको लिख देंगे जीरो से इन्फिनिटिव ई की पावर माइनस का z square by two d z आ जाएगा, राइट। सुनिए आ जाएगा जीरो टू इन्फिनिटिव ई की power minus z square by two d z, और सुनिए टू मल्टीप्लाई में आ जाएगा, राइट। अब सुन अगेन जो मैंने अभी आपके सामने पिछले वहाँ पे प्रोसेस किया था वो हम यहाँ पे करेंगे। तो टू म्यू अपॉन बेटा ये रूट टू पाई आएगा, और ये हमारे पास किसकी वैल्यू बेटा, ये हमारे पास ई एक्स की वैल्यू है ना, that is mean की वैल्यू है ना, हम mean निकाल रहे हैं यहाँ पे ना। तो बेटा आएगा जीरो टू इन्फिनिटिव, यहाँ पे हम क्या करते हैं सुन लेट है ना, यहाँ पे हम वही सेम कंसेप्ट यूज़ करेंगे, let z square by two is equal to t, तो बेटा ये आएगा two z d z upon two is equal to d t, तो बेटा यहाँ पे d z is equal to ये आएगा डी टी अपॉन जेड, और डी टी अपॉन और जेड की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे क्या आएगी बेटा, ये टू टी अंडर रूट आ जाएगा, है ना। तो बेटा ये वैल्यू उठा के हम यहाँ रखेंगे तो बेटा ये आएगा ई की पावर माइनस का टी एंड इसमें इसकी वैल्यू आएगी d t upon two t आ जाएगा। इसमें ये रूट टू बाहर निकालेंगे तो बेटा ये आएगा two mu upon two root pi and zero to infinity, बेटा ये रूट रूट टी ऊपर जाएगा तो टी की power minus one by two e की पावर माइनस डी टी आ जाएगा। इस सुनो अभी मैंने आपके सामने गामा फंक्शन के बारे में बात करी थी, अगर zero to infinity x power n minus one है ना, ई की power minus x d x की जो वैल्यू होती है वो गामा एन होती है, तो वही हम लगाएंगे यहाँ पे। तो म्यू अपॉन रूट पाई, बेटा इसकी जो वैल्यू होती है यहाँ पे एक्स है यहाँ पे टी है, तो बेटा ये एन माइनस वन है तो बढ़ के एन हो जाता, तो ये माइनस वन बाई टू तो बढ़ के हमारे पास एक बढ़ के हो जाएगा गामा में, तो बेटा ये प्लस का वन बाई टू हो जाएगा। इसकी वैल्यू हमारे पास रूट पाई होती है, तो म्यू अपॉन रूट पाई से रूट पाई कैंसिल, बेटा ये से कैंसिल, तो यहाँ से हमारे पास इसका जो mean होता है वो हमारे पास क्या होता है सुन, म्यू होता है ना। तो सुन यहाँ पे जितने भी हम नोटेशन यूज़ करते हैं म्यू और sigma square that is variance है ना, वो Normal Distribution के यूज़ करते हैं हम लोग, है ना। mean को हम हमेशा म्यू से डिनोट करते हैं ना, because ये स्टैंडर्ड Normal Distribution का mean होता है ना। सुन बात करते हैं इसके Variance के बारे में। तो सुन Variance का जो फार्मूला होता है वो हमारे पास क्या होता है, अगर हम Variance को निकालें, है ना, तो Variance हमारे पास होता है, सुन अगर बात करें Variance ऑफ एक्स के बारे में, है ना, तो Variance ऑफ एक्स जो होता है वो होता है E x minus x bar का होल स्क्वायर, या फिर हम इसको ऐसा भी बोलते हैं, यहाँ पे एक्स बार जो है वो इसका क्या है, सुन म्यू है ना, अभी हमने निकाला है, सुनिए जो एक्स बार होता है, है ना, इसी को हम mean बोलते हैं, दैट इज एक्स बार, है ना। तो ये होगा। इसमें हमारे पास एफ एक्स ये है, है ना, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, सुन इसका Variance निकालेंगे। तो बेटा variance of x is equal to ये ई हटेगा तो ये आएगा माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी, ये होल स्क्वायर सुन एक्स माइनस म्यू का whole square into F x होता है। बेटा हम जानते हैं Normal Distribution का जो फंक्शन होता है, है ना, बेटा अभी पीडीएफ जो होता है वो हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, one upon sigma root two pi and e की power minus x minus mu upon sigma का होल स्क्वायर। बेटा ये वैल्यू उठा के हम यहाँ रखेंगे, होल स्क्वायर होता है और सुन यहाँ पे ये वन बाई टू होता है, है ना, माइनस का। तो सुन ये हम यहाँ रखेंगे तो यार ये आएगा माइनस इन्फाइनाइट से इन्फाइनाइट एक्स माइनस म्यू का होल स्क्वायर। बेटा ये एफ एक्स जो है ये आएगा सिग्मा रूट टू पाई, है ना, ई की पावर माइनस का one by two x minus mu upon sigma का होल स्क्वायर डी एक्स हो जाएगा। सुन क्या करेंगे हम लोग यहाँ पे, अब हमें इसका इंटीग्रेशन करना, तो इसको हम वही टी मान लेंगे या जेड मान लेंगे ना। तो सुन x minus mu upon sigma को हम जेड मानेंगे तो बेटा यहाँ से हमारे पास आएगा d x upon sigma is equal to d z, तो d x is equal to sigma d z हो जाएगा। सुन यहाँ पे एक्स माइनस म्यू की वैल्यू भी चाहिए, तो एक्स माइनस म्यू की जो वैल्यू होगी वो सिग्मा डी जेड हो जाएगी यहाँ से, है ना। तो बेटा हम यहाँ से इसकी वैल्यू रख सकते हैं, राइट। तो सुन ये वैल्यू उठा के हम रखेंगे तो ये आएगा माइनस इन्फिनिटिव से इन्फिनिटिव, बेटा ये आएगा सिग्मा जेड का होल स्क्वायर ना, एक्स माइनस म्यू की वैल्यू, और ये आएगा सिग्मा रूट टू पाई बेटा ई की पावर माइनस का जेड स्क्वायर बाई टू, है ना, एंड ये आएगा सिग्मा डी जेड, है ना। और सुन अगर आप देखें यहाँ पे तो हमारे पास सिग्मा से सिग्मा क्या हो रहा है बेटा, कैंसिल हो रहा है, ये सिग्मा से ये सिग्मा क्या हो गया, कैंसिल हो गया। नाउ इसकी जो वैल्यू है इसको हम बाहर निकालेंगे। सुन यहाँ पे हम इसकी Variance ऑफ एक्स की वैल्यू निकाल रहे थे। बेटा यहाँ से हमारे पास क्या होगा, ये जो रूट टू पाई है इसको बाहर निकालता हूँ और सुन यहाँ से सिग्मा स्क्वायर को बाहर निकालता हूँ, है ना, तो ये आएगा रूट टू पाई, ये सुनिए आएगा minus infinite infinity z square e की पावर माइनस का जेड स्क्वायर डी जेड हो जाएगा ना, z square by two d z हो जाएगा। सुन इसका इंटीग्रेशन करना है ना, चूंकि ये जेड स्क्वायर भी इवन है और ये भी इवन है, तो सुन यहाँ पे हमारे पास ये एक इवन फंक्शन, तो हम क्या कर देंगे यहाँ पे ट्वाइस कर देंगे, तो ये आएगा two sigma square upon root two pi, बेटा ये आएगा zero to infinity z square e की पावर माइनस का z square by two d z हो जाएगा। नाउ अब यहाँ पे गामा बीटा फंक्शन का कंसेप्ट, मतलब गामा फंक्शन का कंसेप्ट यूज होगा। तो बेटा हम क्या करते हैं यहाँ पे लेट, वही सेम, इसमें हम क्या करेंगे लेट, यहाँ पे चलो इसको Variance ऑफ एक्स की बात कर रहे हैं, तो मैं एक बार वापस लिख देता हूँ, सुन two sigma square upon root two pi and सुनिए आ रहा है zero to infinity z square e की पावर माइनस का z square by two d z, है ना। सुन हम क्या करेंगे यहाँ पे लेट, है ना, यहाँ पे वही सेम क्या करेंगे बेटा, जेड स्क्वायर को मैं मान लेता हूँ टी, है ना, या जेड स्क्वायर बाई टू को टी मान लो, सबसे बेस्ट है ना। इसमें जेड स्क्वायर बाई टू को हम क्या कर लेंगे यहाँ पे टी मान लेंगे, तो बेटा ये आएगा टू जेड डी जेड जो होगा वो हमारे पास डी टी होगा। तो सुन जेड डी जेड की जो वैल्यू होगी वो हमारे पास डी टी हो जाएगी। तो सुन यहाँ पे रखेंगे तो ये आएगा हमारे पास two sigma square upon root two pi. बेटा यहाँ पे जेड को जीरो रखेंगे तो हमारे पास टी भी जीरो आएगा, इन्फाइनाइट पे इन्फाइनाइट आएगा, राइट। तो ये जीरो टू इन्फिनिटी आएगा। बेटा जेड स्क्वायर की वैल्यू यहाँ से निकाल सकते हैं, तो ये हमारे पास टू टी आ जाएगी, है ना। बेटा यहाँ पे जेड स्क्वायर की वैल्यू रखेंगे ना, और ये आएगा ई की पावर माइनस का टी। और सुन ये डी जेड की जो वैल्यू आएगी वो यहाँ से आएगी। तो सुन डी जेड की जो वैल्यू आएगी, अगर आप डी जेड की वैल्यू यहाँ निकालो तो d z is equal to d t upon z, और जेड की वैल्यू यहाँ से आपको निकालनी पड़ेगी भैया। तो जेड की जो वैल्यू होगी वो हमारे पास यहाँ पे क्या आएगी बेटा, ये टू टी आएगा और ये रूट हो जाएगा ना। तो बेटा यहाँ से हम देखेंगे तो d t upon two t का अंडर रूट हो जाएगा। तो ये हम यहाँ रख देंगे तो सुनिए आएगा d t upon two t का अंडर रूट हो जाएगा। क्लियर है? तो यार ये आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। सुनिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, मैं ये टू तो बाहर निकाल लेता हूँ, तो ये आएगा फोर सिग्मा स्क्वायर। सुनिए रूट टू रूट टू बाहर ले लेता हूँ, तो बेटा ये टू हो जाएगा और ये रूट पाई होगा, एंड ये आएगा जीरो से इन्फिनिटी। बेटा रूट टी है और ये टी है, तो सुनिए यहाँ पे हमारे पास टी की value one by two e की power minus t d t हो जाएगा। बेटा इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा हमारे पास two sigma square upon root two pi. ये सुनिए गामा बीटा का कंसेप्ट हम लोग बता चुका हूँ मैं आपको काफ़ी बार, मुझे लगता है आपको याद होना चाहिए, बट फिर भी अगर आप भूल गए तो सुन zero to infinity x power n minus one e की power minus x d x की वैल्यू जो होती है वो गामा एन होती है ना। सुनिए गामा एन है ना, तो जो भी पावर होती है वो एक बढ़ के गामा आ जाती है। सुनिए पावर वन बाई टू है तो एक बढ़ेगा तो गामा थ्री बाई टू आ जाएगा, है ना। और गामा थ्री बाई टू को हम कैसे खोलते हैं बेटा, ये आएगा two sigma square root two pi. बेटा इसकी वैल्यू होती है one by two gamma one by two, है ना। सुन गामा के बारे में अगर आपको नहीं पता है तो गामा बीटा पे मैंने वीडियोस अपलोड कर रखा है, मैंने आपको बता दिया, आपको आई पे जाके मिल जाएगा, राइट। बेटा टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो ये आएगा sigma square root two pi, और बेटा इसकी वैल्यू भी रूट टू पाई होती है तो रूट टू पाई से रूट टू पाई कैंसिल। तो सुन जिसका Variance ऑफ एक्स होगा वो हमारे पास क्या होता है, सुन सिग्मा स्क्वायर होता है। तो इस प्रकार से इसका Normal Distribution का Variance निकालते हैं। तो नॉर्मली हम Variance को सिग्मा स्क्वायर से ही डिनोट करते हैं। तो जितने भी हमारे पास डिस्ट्रीब्यूशन है उस डिस्ट्रीब्यूशन में जो नोटेशंस होते हैं वो हम हमेशा Normal Distribution के यूज करते हैं, क्योंकि एक हमारे पास एक स्टैंडर्ड डिस्ट्रीब्यूशन होता है, है ना। क्योंकि जितने भी एन टेंड्स टू इन्फाइनाइट पे जितने भी डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं वो हमेशा Normal Distribution को क्या करते हैं, फॉलो करते हैं। तो मुझे लगता है आपको चीज़ें समझ में आ गई होगी, और ये मैंने यहाँ पे बता भी रखा है, आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं। स्टूडेंट स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है, इसका अंडर रूट हो जाता है ना। और सुनिए क्वेश्चन कमेंट बॉक्स के लिए इसको सॉल्व करने में आपको कितना टाइम लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बता सकते हो। आप इसका आंसर भी यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं। अगर आप CSIR NET GATE C U T P G I I T JAM exam की तैयारी मेरे साथ करना चाह रहे हैं तो आप ये Mathscare App है, इसको आप Android या IOS से डाउनलोड कर सकते हैं और हमारा जो कोर्स है वो आप ले सकते हैं। कैसे आपको कोर्स लेना है इसका वीडियो आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं। इस statistics and probability पे मैंने काफी अच्छे वीडियोस अपलोड कर रखे हैं, उसकी पूरी प्लेलिस्ट आपको यहाँ जाके मिल जाएगी। यहाँ पे जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहाँ पे जाके आपको डाउनलोड कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.